हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. 17 of November 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। एंड गाइस, आपकी टॉपिक से रिलेटेड एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए यहां पर टॉपिक्स को स्टैटिक पोर्शन यानी कि जनरल स्टडीज के साथ लिंक करते हुए कवर करवाया जाता है, जिससे कि आपकी कॉम्प्रिहेंसिव Prepration जो है वो civil services एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग होती है। तो अगर आप civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना। यहां पर सभी सोर्सेज से news को हम लोग कवर करते हैं, इवन, इवन काफी सारी मैगजीन जैसे कि ईपीडब्ल्यू, डाउन टू अर्थ के भी आर्टिकल्स को कवर किया जाता है, राइट। एंड प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से यहां पर news को कवर करते हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में news यहां पर कवर की जाती है। एंड गाइस, इस प्रकार से civil services में अपन को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है, तो यहां पर उसी के अकॉर्डिंग news को भी कवर किया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि पेपर 2 और पेपर 3 के ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। एंड गाइस, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूं कि अगर आपको गारंटीड सिलेक्शन चाहिए एग्जामिनेशन में, तो ये जो लेक्चर्स मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, इन लेक्चर्स को आपको रेगुलरली देखना है और जितने भी इंस्ट्रक्शंस मैं लेक्चर के दौरान आपको प्रोवाइड कराता हूं उसको आपको रिलीजियसली, रेगुलरली और ईमानदारी से फॉलो करना है हर एक चीज को, तभी जाकर गारंटीड सिलेक्शन आपको मिलेगा। एंड गाइस, गारंटीड सिलेक्शन की जो बात है, मैं ये ऐसी दूसरों की तरह हवाबाजी में नहीं करता हूं। इसके बाकायदा मैं आपको प्रूफ भी प्रोवाइड कराता हूं अपने स्टूडेंट्स को। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन पर आपको वीडियो मिल जाएंगे, उन वीडियोस को देखकर आप प्रूफ जो है वो देख सकते हैं कि जो भी टॉपिक्स मैं आपके रेगुलरली कवर कराता हूं, आप खुद देख सकते हैं कि उन टॉपिक्स में से डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं एग्जामिनेशन के अंदर। And secondly guys, I highly recommend you कि आप मंथली पीडीएफ पेड पैकेज को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि अगर आप इस पेड पैकेज को ज्वाइन करेंगे तभी जाकर इन लेक्चर्स का पूरा लाभ आपको मिलेगा। एंड इस पेड पैकेज की फीस भी काफी नॉमिनल है, Minimum hundred rupees per month. पूरे महीने का जो चार्ज है, जो फीस है, वो सिर्फ 100 रुपए है। एंड लाभ कैसे मिलेगा आपको, तो वो मैं आपको समझाता हूं। तो देखिए गाइज, आपको सिर्फ रेगुलर बेसिस पर जो मैं लेक्चर्स प्रोवाइड करा रहा हूं, सिर्फ उनको देखना है। आपका पूरा कंसंट्रेशन लेक्चर को देखने के ऊपर होना चाहिए। आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है हैंड रिटन नोट्स बनाने में, क्योंकि अगर आप हैंड रिटन नोट्स बनाओगे तो उसमें आपका काफी सारा टाइम जो है वो चला जाएगा। और Current Affairs एक ऐसी चीज है जो कि रेगुलर बेसिस पर आती है, राइट। तो आपका रेगुलर बेसिस पर एक तो नोट्स बनाने का टाइम बच जाता है, आप उस टाइम को यूटिलाइज कर सकते हैं जनरल स्टडीज के टॉपिक्स पढ़ने में, मैं जो टास्क देता हूं वो करने में, मैं जो होमवर्क देता हूं वो करने में। इसके अलावा ऑप्शनल की आप तैयारी कर सकते हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आप कर सकते हैं, उस, वो भी मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं लास्ट में कि एक क्वेश्चन देता हूं आपको रेगुलरली। तो सबसे पहला पॉइंट तो आपका टाइम यहां पर बचता है, राइट। और दूसरी चीज, आपके पास ready to read material available रहता है। अब देखो, आपको सुबह लेक्चर देखना होता है, रात में आपको सोने से पहले मैं लेक्चर्स के नोट्स आप तक प्रोवाइड करा देता हूं। तो आप सोने से पहले लेक्चर्स के ये नोट्स पढ़ते हैं तो आपका क्या हुआ, पहली बार रिवीजन हो गया, फर्स्ट टाइम रिवीजन हो गया।
इसके अलावा मैं आपको हर संडे को एक कंपाइलेशन देता हूं। पिछले हफ्ते में जितनी भी news आती हैं, जितनी भी news कवर्ड रहती है, जितने भी लेक्चर्स आप देखते हो, उसका एक सिंगल कंपाइलेशन आपको मिलता है, यानी कि एक ही पीडीएफ में पूरे हफ्ते की news कवर्ड रहती है। तो आपको दूसरी बार मैं पुश करता हूं कि रिवाइज करो, तो यह हो गया आपका दूसरा रिवीजन। और ऐसे ही मैं आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड कराता हूं जिसमें कि आप तीसरी बार जो है वो रिवीजन करते हैं, राइट। तो अगर आपने एक टॉपिक को तीन बार रिवाइज कर लिया तो मेंस में बैठने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। एंड मुझसे बेहतर आप खुद ही जानते हैं कि रिवीजन कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस एग्जामिनेशन में, राइट। इसके अलावा इतना ही नहीं मिलता आपको इस पेड पैकेज में, मैं आपको मंथ के एंड में minimum 150 questions civil services examination के पैटर्न के ऊपर बेस प्रोवाइड कराता हूं। ये वो क्वेश्चंस होते हैं जो आपने पूरे महीने तक, यानी कि ये क्वेश्चन उन टॉपिक से बनते हैं जो आपने पूरे महीने तक कवर किए हैं, पढ़े हैं, राइट, जो मैंने आपको पढ़ाए हैं, राइट। तो इससे क्या होता है, आपकी एक बेहतरीन प्रैक्टिस हो जाती है जिससे कि आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता, राइट। तो इस तरीके की स्ट्रेटेजी और इस तरीके की प्रैक्टिस जो है वो मैं आपको इस पेड पैकेज में कराता हूं, जिसकी fees minimum hundred rupees per month की है। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन पर चेक कर सकते हैं कि कैसे आपको इस पेड कोर्स को जो है वो ज्वाइन करना है। एंड गाइज आप पहले लेक्चर देखिएगा, अगर आप नए आए हैं तो पहले लेक्चर देख लीजिए। अगर मैं जो आपको समझा रहा हूं वो अगर आपको समझ में आ रहा है अच्छे से, आपकी अंडरस्टैंडिंग बिल्डअप हो रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा। और सेम नाम से टेलीग्राम पर भी एक चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप फेसबुक पर हैं तो आप मेरे नाम Kamlaksh jha को सर्च करके मुझे ऐड भी कर सकते हैं। सो गाइस, पेपर वन से रिलेटेड आज कोई टॉपिक नहीं है, डायरेक्टली अपन पेपर टू के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। यहां पर बात हो रही है FCRA के बारे में, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के बारे में। गाइस, इस टॉपिक को मैंने काफी डिटेल में आप लोग को ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है। ये टॉपिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लगातार news में आ रहा है। इस टॉपिक को जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा है जरूर जाकर देख लीजिएगा, जिन स्टूडेंट्स ने देख लिया है वो एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। 9 सितंबर 2020 के लेक्चर में आपको जाना है। आपको सिंपली यूट्यूब का जो सर्च कॉलम होता है वहां पर 9 सितंबर 2020 लिखिएगा, उसके आगे मेरा नाम लिख देना कमलाक्ष। तो जो भी सर्च लिस्ट में सबसे पहला वीडियो आएगा वो यही होगा अपना। और इस वीडियो के 16 मिनट 38 सेकंड पे आपको ये टॉपिक मिल जाएगा फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट का। और अभी ये टॉपिक news में इसीलिए आया है क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कुछ नए नियम लेकर आए हैं, अमेंड किया है इसको, और फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 के अंदर नए नियमों को ऐड किया गया है। आपको इसमें ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, मोटे-मोटे तौर पर बस आपको दो चीजें पता होनी चाहिए। एक तो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट कर दी गई हैं अब चीजें, अब से जो भी इंडिविजुअल जिसको फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना है, जैसे कि आप जानते हैं इसकी एनजीओ, एनजीओ को फॉरेन कंट्रीब्यूशन मिलता है, एनजीओ को फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करने के लिए अप्लाई करना होता है। जब आप FCRA के टॉपिक को पढ़ेंगे तो डिटेल में आपको चीजें पता लगेंगी, राइट। तो पहले के समय पे क्या होता था, एनजीओ जो है वो डायरेक्टली, यानी कि कोई एक ऐसा क्लॉज नहीं था कि उसको कितने समय तक ऑपरेशन में है एनजीओ या कितना पुराना एनजीओ है, तो वो सब क्लॉज नहीं था। एक एनजीओ FCRA के लिए अप्लाई करता था और फिर उसको FCRA जो है वो मिल जाता था, यानी कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करने की उसको परमिशन मिल जाती थी, राइट। बट अब ऐसा नहीं है। अब जब भी, भी एक एनजीओ को या कोई भी ऐसा ग्रुप है जिसको फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना है, राइट, तो उस ग्रुप को तीन सालों के लिए उसका एग्जिस्टेंस होना जरूरी है। यानी कि जैसे कि मैंने आज एक एनजीओ खोला, राइट, और आज मैं जाकर सरकार से बोलूंगा कि मुझे फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना है, उसकी मुझे परमिशन दीजिए, तो सरकार मना कर देगी। सरकार मुझसे मांगेगी कि आपका एनजीओ क्या पिछले तीन सालों से एक्टिव है, ये चेक करेगी सरकार। फिर ये उसने चेक कर लिया, चेक करने के बाद मुझे जिस एक्टिविटी के लिए या जिस पर्पस के लिए मैं फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना चाहता हूं, तो उसका अगर मेरे पास प्रीवियस रिकॉर्ड है उस एक्टिविटी पे काम करने का पिछले तीन सालों के अंदर, और उस एक्टिविटी के लिए जिसके लिए मुझे फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना है उसके लिए अगर मैंने पंद्रह लाख रुपए खर्च किए होंगे तभी मुझे फॉरेन कंट्रीब्यूशन की, की परमिशन मिलेगी, वरना नहीं मिलेगी। तो ये इस प्रकार से स्ट्रिक्ट किए गए हैं चीजों को फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करने के लिए नए नियम के तहत। और दूसरी चीज यहां पर मेन जो देखने को मिल रही है वो ये है कि यहां पे पॉलिटिकल पार्टीज के इन्वॉल्वमेंट को एलिमिनेट किया जा रहा है, राइट। क्योंकि हमने अभी देखा कुछ समय पहले काफी सारे एनजीओज ऐसे सामने आए थे जो जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव तो कर रहे थे, जो पैसा उनके पास बाहर से आ तो रहा था, बट उस पैसे का वो क्या इस्तेमाल कर रहे थे उसका वो एविडेंस नहीं दे पा रहे थे, राइट। तो ये एक इशू बड़ा नजर आया था। इसमें पॉलिटिकल पार्टीज का भी काफी ज्यादा इन्वॉल्वमेंट नजर आया। जैसे कि गाइस आप जानते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज की कैंपेनिंग वगैरह होती है, और कैंपेनिंग के दौरान जो है ये ब्लैक मनी का उपयोग किया जाता है या फिर ऐसे पैसों का उपयोग किया जाता है जिनका जो रिकॉर्ड है, मतलब ऑन पेपर रिकॉर्ड जिनका प्रॉपर नहीं होता। बट काफी सारे एनजीओज क्या करते हैं जो पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड होते हैं, वो इस फॉरेन कंट्रीब्यूशन को उस चीज पे, उस एक्टिविटी पे लगाने की जगह, यानी कि जिस एक्टिविटी के लिए उन्होंने, जैसे कि एक एनजीओ है, एक एनजीओ ने मतलब फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव किया कि वो जो गरीब बच्चे हैं उनको खाना प्रोवाइड कराएगी, बट वो गरीब बच्चों को खाना नहीं प्रोवाइड करा रही है, वो फॉरेन कंट्रीब्यूशन जो उसके पास रिसीव हुआ है उस फॉरेन कंट्रीब्यूशन को उसने पॉलिटिकल पार्टी को दे दिया कैंपेनिंग के लिए। तो ये तो हुई ना गलत बात, ये तो हुआ ना घोटाला एक प्रकार का, कि आपने पैसा जो है वो जिस वेलफेयर एक्टिविटी के लिए मंगवाया है उस एक्टिविटी में आप उपयोग नहीं कर रहे हैं। तो इन सब चीजों को एलिमिनेट करने के लिए और टारगेट किया गया है कि ऐसे एनजीओज को या ऐसे ग्रुप्स को आइडेंटिफाई किया जाएगा जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करते हैं कि कहीं वो पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड तो नहीं है। तो यहां पर यही चीज कही गई है कि ऐसे कोई भी पर्टिकुलर ग्रुप जो कि एक्टिव पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उनको पॉलिटिकल नेचर कंसिडर किया जाएगा, यानी कि ऐसे ग्रुप्स को, ऐसे एनजीओज को, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन को पॉलिटिकल नेचर का दर्जा प्रोवाइड किया जाएगा और उनके लिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिस्ट्रिक्ट किया जाएगा और इवन बंद कर दिया जाएगा कि वो फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्सेप्ट नहीं कर सकते।
राइट। तो ऐसी चीज भी हम लोग को नजर आ रही है और उनके ऊपर काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट, अ, रूल्स रेगुलेशन जो है वो इंपोज किए जाएंगे। तो ये चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिली। इसका जो क्लॉज 5 है रूल 3 का, इसके अंदर जो, अ, जो, कोई भी पर्टिकुलर ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, फार्मर्स का हो गया, वर्कर्स का हो गया, स्टूडेंट्स का हो गया, या फिर कास्ट, कम्युनिटी, रिलीजन, लैंग्वेज या दूसरी कुछ एक्टिविटीज होती हैं, अ, जिसमें जो युवा हम लोग को देखने को मिलता है, युवाओं का ग्रुप जो हम लोग को देखने को मिलता है, तो वो अगर डायरेक्टली किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएटेड नहीं है, राइट, और बट उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो उनके मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में या फिर उनकी एक्टिविटीज में इस प्रकार का नजर आ रहा है कि वो पॉलिटिकल इंटरेस्ट से बिलोंग करता है, यानी कि उन्होंने अपने आप को पॉलिटिकल पार्टी वो नहीं है वो चीज तो घोषित कर दी, उन्होंने, अ, बोल दिया कि वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं है ऐसे ग्रुप, बट वो कार्य जो कर रहे हैं, उनकी जो एक्टिविटीज जो है वो एक्टिव पॉलिटिक्स से एसोसिएटेड है, तो ऐसे भी ग्रुप्स को पॉलिटिकल ग्रुप का दर्जा दिया जाएगा, राइट, या फिर ऐसे भी ऑर्गेनाइजेशन को पॉलिटिकल ग्रुप या पॉलिटिकल नेचर का ऑर्गेनाइजेशन कहा जाएगा। तो यहां पर वही चीज कही गई है कि ऐसे ऑर्गेनाइजेशन को अब, अ, जो है वो क-, अ, चेक करना है कि कहीं वो एक्टिव पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व तो नहीं है, और चेक करने के बाद फिर उनको पॉलिटिकल नेचर का या पॉलिटिकल ग्रुप का दर्जा प्रोवाइड किया जाएगा। और जब एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को पॉलिटिकल ग्रुप का दर्जा मिलेगा तो उसके लिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो ये इस प्रकार की चीजें हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रही है। बट ये जो चीज मैंने आपको बताई जो news में थी वो उतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ ये दो चीजें आप याद रखो। एक तो पॉलिटिकल पार्टीज, अ, के इन्वॉल्वमेंट को एलिमिनेट करने पर फोकस किया जा रहा है, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट, ये रूल्स वाली चीज आप थोड़ी सी याद रखना कि 15 लाख खर्च करेगा अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन पिछले 3 फाइनेंशियल ईयर्स में, राइट, तभी उसको, यानी कि जिस एक्टिविटी के लिए उसको फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना है उस एक्टिविटी, अ, में उसने पिछले 3 सालों में 15 लाख खर्च किए हों, तो ये चीज उसको दिखानी होगी। और एक ऑर्गेनाइजेशन जिसको फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव करना है उसका एग्जिस्टेंस पिछले 3 सालों का होना चाहिए। तो ये एक नया चेंज हम लोग को देखने को मिल रहा है FCRA के रजिस्ट्रेशन के लिए, राइट। बट मेनली तौर पर आपको FCRA क्या होता है इसको जानना जरूरी है, तो इसके बारे में डिटेल में मैंने पढ़ाया हुआ है, इसको जरूर जाकर आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। अब गाइस यहां पर बताया जा रहा है कि हमारा जो अरुणाचल प्रदेश है, ये आप देखिए अरुणाचल प्रदेश, इसी के नजदीक में China एक रेलवे लाइन को कंस्ट्रक्ट कर रहा है। और गाइस ये जो कंस्ट्रक्शन है ये China का बताया जा रहा है कि सीचुआन प्रोविंस को निंगची के साथ कनेक्ट करेगा। हालांकि ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मेनली आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन जो है वो कर रहा है रेलवे लाइन का China. तो ये तिब्बत के साथ जो है वो कनेक्ट करने के लिए कर रहा है, ऐसा इसका कहना है कि तिब्बत जो क्षेत्र है इसका, इस तिब्बत को जो है वो मेनलैंड China के साथ ये कनेक्ट करने की इसकी एक कोशिश है। बट India के लिए ये एक चिंताजनक सिचुएशन है। कैसे? तो देखिए India और China के बीच में इश्यूज ऑलरेडी हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। अभी लद्दाख के पास हमने इशू देखा था और डोकलाम सेक्टर पे इशू हमने देखा था, राइट। तो ये जो इश्यूज हुए हैं इसके चलते इस क्षेत्र पर हमें फोर्सेस बढ़ाने की आवश्यकता है। India के इस क्षेत्र पर जो अरुणा-, अरुणाचल प्रदेश की जो बाउंड्री है, यहां पर हमें अपनी फोर्सेस मिलिट्री को बढ़ाने की आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि रेलवे लाइन के कंस्ट्रक्शन से China जब चाहे तब यहां पर अपनी फोर्सेस जल्दी से जल्दी बढ़ा सकता है, क्योंकि रेलवे लाइन की मदद से कनेक्टिविटी इसको मिलेगी, कनेक्टिविटी मिलेगी तो तुरंत जो है ये इसके सोल्जर्स का मूवमेंट यहां पर हो सकेगा और एक साथ बहुत सारे सोल्जर्स को यहां पर तैनात कर सकता है ये। तो इसके लिए हमें प्रिपेयर होना जरूरी है। साथ ही साथ India को भी हमारा जो नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र है जहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी हम लोग को देखने को मिलती है, तो इसको हम लोग को फुलफिल करना है, यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना है और इसी प्रकार की रेलवे लाइन या इस प्रकार की कनेक्टिविटी हम लोग को यहाँ पर जल्द से जल्द जो है वो कंस्ट्रक्ट करनी है। इस चीज को काउंटर करने के लिए China की जो ये मतलब जो देखने को मिल रहा है रेलवे लाइन का कंस्ट्रक्शन, राइट, हालांकि ये कंस्ट्रक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इसका कहना तो ये है कि ये तिब्बत के साथ कनेक्ट करने के लिए, तिब्बत के साथ अपनी कनेक्टिविटी को बूस्ट करने के लिए कर रहा है, बट एक्चुअल में ऐसा है नहीं। China के बारे में हम सभी लोग जानते ही हैं, तो इसको हमें थोड़ा सा कंसर्न लेते हुए यहां पर हमें भी अपने कंस्ट्रक्शन को बिल्डअप करने की आवश्यकता है, बूस्ट करने की आवश्यकता है। क्लियर है यहां तक बात है? क्योंकि ये सब चीजें जो मैंने भी आपको बताई है ये आपको पेपर्स वगैरह में नजर नहीं आएगी, दिखाई नहीं देगी, बट ये एक अंडरस्टैंडिंग वाली चीज होती है जो कि civil services की आप तैयारी कर रहे हो तो इस प्रकार की अप्रोच, इस प्रकार की अंडरस्टैंडिंग आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट। जैसे कि इसने पहले भी किया था, क्विंघाई तिब्बत रेलवे लाइन जो है इसने 2006 में कनेक्ट कंस्ट्रक्ट करी थी, जिसको इसने ल्हासा के साथ जो है वो कनेक्ट किया था, ल्हासा को मेनलैंड China के साथ कनेक्ट किया था, राइट। तो इसी प्रकार का ये दूसरा ऐसा रूट है जो कि तिब्बत ऑटोनॉमस क्षेत्र को मेनलैंड China के साथ कनेक्ट करने की इसकी एक कोशिश है। बट कोशिश तो ये इसकी है, वो सब ठीक है, बट हमें अपनी तरफ से भी अलर्ट होकर यहाँ पर हमें भी अपने ट्रूप्स को, अपने सोल्जर्स को यहाँ पर तैनात करने की आवश्यकता है और यहाँ पर हमें भी कंस्ट्रक्शन करने की आवश्यकता है इस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर की। Got it? अब नेक्स्ट जो टॉपिक है इसमें बताया जा रहा है कि China ने भी रिसेंटली एक virtual conference कंडक्ट करी है South Asian partners के साथ, और ये जो South Asian partners हैं ये हमारे India के नेबर्स हैं। China, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल और पाकिस्तान, इन पर्टिकुलर कंट्रीज को फाइव पार्टीज के नाम से भी जाना जा रहा है। अगर बाई चांस क्वेश्चन आ जाए फाइव पार्टीज क्या है तो आपको इन कंट्रीज के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज हमने देखी। तो यहां पर बताया जा रहा है कि इन कंट्रीज के साथ China का एंगेजमेंट बढ़ता, बढ़ता जा रहा है। और यहां पर हालांकि इस कॉन्फ्रेंस के दौरान इन्होंने कोरोना वायरस के बारे में डिस्कस किया कि कोरोना वायरस के सेकेंड वेव को जो है वो किस प्रकार से मतलब कंट्रोल किया जाए, राइट। और साथ ही साथ इससे पहले भी अगर हम लोग बात करें कि चार महीने से भी कम हुआ है, इससे पहले भी China ने एक क्वाड्रिलेटरल मीटिंग जो है वो कंडक्ट करी थी जिसको China ने हेड किया था, जिस मीटिंग में अफगानिस्तान, नेपाल, पाकिस्तान कंट्रीज के फॉरेन मिनिस्टर्स हम लोग को देखने को मिले थे। कोशिश करी थी कि इन कंट्रीज के बीच में, इन चार नेशंस के बीच में ये अपने रिलेशनशिप को स्ट्रेंथन करेगा, कॉपरेशन को स्ट्रेंथन करेंगे ये चार कंट्रीज। तो इस पर इसका इस मीटिंग को कंडक्ट किया गया था इस टॉपिक के ऊपर, इस सब्जेक्ट के ऊपर। बट अभी दोबारा से हमारी इंडियन नेबर्स के साथ इसने ये जो मीटिंग कंडक्ट करी है तो कहीं ना कहीं ये एक संकेत है China की तरफ से कि China जो है वो यहाँ पर एंगेजमेंट अपना बढ़ा रहा है, राइट, इसी पेंडेमिक के समय पर, कोरोना वायरस के समय पर। और दूसरी बात एंगेजमेंट बढ़ाने की इसकी ये भी है क्योंकि आ, India के अपने फ्यूचर प्लान्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, जैसे Aatmanirbhar भारत प्लान है India का, इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज जो हम लोग India के प्लान्स देखते हैं, तो India का अपना फ्यूचर प्लान है जिसके तहत India एक मैन्युफैक्चरिंग हब बनने के ऊपर कोशिश कर रहा है, और China ऑलरेडी एक मैन्युफैक्चरिंग हब है, और China को चाहिए बड़ा मार्केट, राइट, अपने प्रोडक्ट्स को सेल करने का। बट अगर India यहाँ पे ग्रो करेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि हमारे जो रिलेशन है हमारी नेबरिंग कंट्री के साथ अच्छे हैं, राइट, कुछ कुछ एक्सेप्शंस को छोड़कर, China पाकिस्तान वगैरह को छोड़कर बाकी की अगर अपन बात करें तो अच्छे हमारे रिलेशन हैं, राइट। तो ये चीज हमने देखी कि हम जो है वो मैन्युफैक्चरिंग हब बन रहे हैं, इन फ्यूचर हमारा जो है वो मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पर नजर आएगा। तो इस चीज को China भी समझ रहा है। China क्या कर रहा है, हमारी नेबरिंग कंट्रीज के साथ अपने कॉन्टैक्ट्स बिल्डअप कर रहा है, जिससे कि कल को जब हमारी कंट्री तैयार हो जाए मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पर हम लोग को देखने को मिले, तो हमारे <clears throat> प्रोडक्ट से पहले जो है वो China के प्रोडक्ट्स ये नेबरिंग कंट्रीज खरीदें। तो इस पर बेसिकली ये फोकस है इसकी, ये इस प्रकार से इसकी एक डिप्लोमेटिक स्ट्रेटजी हम लोग को China की देखने को मिल रही है, राइट। तो इस तरीके से आपको इस टॉपिक को समझना है, राइट। तो ये था पूरा वाला टॉपिक। आगे की चर्चा करेंगे International Atomic Energy Agency. इस टॉपिक को मैंने डिटेल में 13 सितंबर 2020 को आपको पढ़ाया हुआ है। 13 सितंबर 2020 के लेक्चर में आप जाइए, 28 मिनट 1 सेकंड पे आपको ये लेक्चर मिल जाएगा। ईरान वाला ये टॉपिक था, इसी टॉपिक में International Atomic Energy Agency भी पढ़ाया हुआ है। और गाइज अभी ये टॉपिक news में इसलिए आया है क्योंकि IAEA की एक रिपोर्ट सामने आई है, जिस रिपोर्ट ने कहा है कि नॉर्थ कोरिया उल्लंघन कर रहा है इंटरनेशनल कानून का, क्योंकि नॉर्थ कोरिया न्यूक्लियर वेपन्स की स्टॉक पाइलिंग कर रहा है। इसका मतलब है न्यूक्लियर वेपन्स अपने पास बना रहा है, उसके स्टॉक को रख रहा है, राइट, जो कि इंटरनेशनल लॉज का उल्लंघन है। तो ये चीज सामने आई थी एक रिपोर्ट के थ्रू, और इसी रिपोर्ट को देखते हुए नॉर्थ कोरिया ने कहा कि IAEA सिर्फ एक पपेट है वेस्टर्न कंट्रीज का, यानी कि एक कठपुतली के तौर पर है, कठपुतली है IAEA, जैसा वेस्टर्न कंट्रीज कहती हैं वैसा ही IAEA करती है, राइट। तो ये चीज यहां पर कही गई, और IAEA को कहा है कि ये पॉलिटिकल टूल जो है वेस्टर्न कंट्री से उससे ज्यादा और कुछ नहीं है, यानी कि ये सिर्फ एक पॉलिटिकल टैक्टिक्स होती है वेस्टर्न कंट्रीज की। वेस्टर्न कंट्रीज IAEA के तहत इस प्रकार की जो कंट्रीज होती है, नॉर्थ कोरिया हो गया, ईरान हो गया, तो उसको सप्रेस करने की कोशिश करती हैं। तो ये इस प्रकार की चीजें आई नॉर्थ कोरिया की तरफ से आई है IAEA के अगेंस्ट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली, और इशू यही था कि ये जो नॉर्थ कोरिया है ये अपनी एटॉमिक स्टॉक पाइलिंग बहुत ज्यादा कर रहा था, न्यूक्लियर वेपन्स को बढ़ा रहा था, और इसने ऑलरेडी नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी को साइन किया नहीं था, राइट। और साथ ही साथ यहाँ पर न्यूक्लियर बॉम्ब्स की टेस्टिंग हमेशा होती रहती है। इवन इसके अलावा भी जैसे IAEA के जो इंस्पेक्टर्स होते हैं जो कि इंस्पेक्शन करने आते हैं, राइट, समय समय पर देखने आते हैं कि आ, किसी कंट्री ने न्यू, जो न्यूक्लियर रिच जो कंट्री हम लोग को देखने को मिलती है, कहीं उसने अपने न्यूक्लियर वेपन्स को इंक्रीज तो नहीं कर लिया, तो उसका इंस्पेक्शन वगैरह होता है। तो नॉर्थ कोरिया IAEA के इंस्पेक्टर्स को इन्वाइट करती नहीं है, बुलाती नहीं है इंस्पेक्शन करने के लिए, तो ये ये भी एक चीज है। और IAEA ने अभी रिसेंटली ऑब्जर्व यही किया था कि जो नॉर्थ कोरिया जो है ये अपनी न्यूक्लियर एक्टिविटीज को काफी ज्यादा बढ़ा रही है, और ये एक चिंताजनक बात है। तो ये इसको लेकर ये पूरा टॉपिक IAEA का हम लोग को देखने को मिला। और इसके अलावा हम लोग भी इवन खुद ही जानते ही हैं कि नॉर्थ कोरिया जो है वो इस प्रकार के अपने वेपन्स वगैरह इंक्रीज करती रहती है। और नॉर्थ कोरिया का कहना यह है कि वो इस प्रकार के न्यूक्लियर वेपन्स इसलिए बना रही है क्योंकि इसको यूनाइटेड स्टेट्स को काउंटर करना है, इसको अपने आप को यूनाइटेड स्टेट्स के इन्वेजन से बचाना है कि यूनाइटेड स्टेट्स इसके ऊपर कल को कब्जा कर लेगी तो उसके पास एटलीस्ट वेपन्स है बचने के लिए। तो ये चीज इसने कही थी, बट इतना आप लोग को इस चीज के बारे में ज्यादा याद नहीं रखना है, बट एक जनरल बस जानकारी होनी चाहिए। मेनली जो आपके काम की चीजें वो civil services आपसे पूछेगी वो है IAEA, ठीक है। तो इस टॉपिक को जरूर देख लीजिएगा। और ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड। अब बात हो रही है Sino-British Joint Declaration के बारे में। गाइस, China और ब्रिटेन के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था, राइट। और जैसे ही आप इस एग्रीमेंट को सुने तो आपके दिमाग में तुरंत क्लिक होना चाहिए हांगकांग, क्योंकि ये एग्रीमेंट हांगकांग से रिलेटेड था। इस एग्रीमेंट के तहत ब्रिटेन ने China को हांगकांग वापस किया था, क्योंकि आपको पता होगा कि हांगकांग जो है वो पहले ब्रिटेन के कंट्रोल में चला गया था, ब्रिटेन ने उसके ऊपर कब्जा कर लिया था। फिर बाद में जाकर ब्रिटेन ने China को इस हांगकांग को वापस किया और वापस करते समय एक शर्त रखी, एक एग्रीमेंट किया कि हांगकांग के ऊपर China पूरी तरह से कंट्रोल नहीं करेगी 50 सालों तक, राइट, पूरी तरह से कंट्रोल नहीं करेगी। हांगकांग की खुद की गवर्नमेंट होगी, हांगकांग का खुद के रूल्स होंगे, रेगुलेशंस होंगे, खुद के नियम होंगे, कानून होंगे, राइट। तो ये इस प्रकार की चीज जो है वो करके गया था ब्रिटेन हांगकांग के लिए, राइट, हांगकांग के स्पेशली फ्यूचर के लिए। और China को कुछ लिमिटेड चीजें दी हुई थी, जैसे कि डिफेंस, डिफेंस से रिलेटेड कंट्रोल China का होगा, फॉरेन अफेयर से रिलेटेड कंट्रोल China का होगा, बट हांगकांग का जो हांगकांग की टेरिटरी है उसके अंदर पूरा कंट्रोल जो होना चाहिए वो हांगकांग का होना चाहिए। तो ये एग्रीमेंट हुआ था ब्रिटेन और China के बीच में, और इस एग्रीमेंट को एग्री किया था China ने, और एग्री करने के बाद हांगकांग जो है वो China को दिया गया, राइट। तो जैसे ही आप सीनो ब्रिटेन या ब्रिटिश Joint Declaration पढ़ें तो आपके दिमाग में तुरंत हांगकांग आना चाहिए कि ब्रिटेन ने इस एग्रीमेंट के तहत हांगकांग China को दिया था। और हांगकांग जो आज की डेट में हम लोग को ऑटोनॉमस क्षेत्र देखने को मिलता है China के अंदर, वो इसी एग्रीमेंट के कारण देखने को मिलता है, क्योंकि इसी एग्रीमेंट ने उसको ऑटोनॉमस रीजन का दर्जा दिया था हांगकांग को, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और अभी ये टॉपिक news में इसलिए है क्योंकि ब्रिटेन ने आरोप लगाया है China के ऊपर कि China इस जो एग्रीमेंट है जो कि साइन किया गया था China के द्वारा और ब्रिटेन दोनों के द्वारा, तो इस एग्रीमेंट का उल्लंघन किया है China ने। क्योंकि अभी रिसेंटली हमने देखा कि चार प्रो डेमोक्रेसी लॉ मेकर्स जो हैं, लोकतंत्र समर्थक संसद जो हैं चार, तो उनको निकाल दिया गया है सुरक्षा के आधार कहते हुए कि सिक्योरिटी ग्राउंड्स के तहत उनको निकाल दिया गया हांगकांग लेजिस्लेचर से। और इसी चीज पर, यानी कि ये जो नए रूल्स के तहत जो डिस्क्वालीफाई किया है इलेक्टेड असेंबली मेंबर्स को China के द्वारा, China ने कुछ नए नियम बनाए थे, नए रूल्स बनाए थे, जिसके तहत जो इलेक्टेड असेंबली मेंबर्स हैं उनको जो निकाला गया है, तो उसी चीज को, इसी नए रूल्स रेगुलेशंस को China के ब्रिटेन कह रही है कि China ने उल्लंघन किया, China ने हस्तक्षेप किया है हांगकांग हांगकांग का जो ऑटोनॉमस क्षेत्र है, हांगकांग को जो स्पेशल पावर्स दी गई हैं, तो उसमें हस्तक्षेप करते हुए China ने उल्लंघन किया है इस एग्रीमेंट का, Sino-British Joint एग्रीमेंट का, जो या जॉइंट डिक्लेरेशन का, राइट। तो ये चीज अभी सामने आ रही है। और एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, कुछ महीनों से आपने news भी देखी होगी, इवन अगर आप फॉलो कर रहे होंगे तो आपको पता भी होगा, अपन इसके बारे में कई बार चर्चा कर चुके हैं कि China जो है वो हांगकांग के ऊपर अपना कंट्रोल रखने की आज की रेट में बहुत ज्यादा कोशिश कर रहा है, फोकस कर रहा है कि पूरा का पूरा कंट्रोल China का जो है वो हांगकांग के ऊपर आ जाए, यानी कि पूरी तरह से हांगकांग को China कंट्रोल कर ले। तो इस पर China का बहुत ज्यादा आज की रेट में फोकस है। कुछ समय पहले इसने और भी कुछ नए रूल्स रेगुलेशन लेकर आ गया था China, इसी के तहत काफी ज्यादा प्रोटेस्ट भी हुआ था हांगकांग के अंदर। हांगकांग की सड़कों में लोग बाग उतर आ गए थे, लाखों की संख्या में लोग उतर आए थे, प्रोटेस्ट देखने को मिला था। तो उस समय भी इस मुद्दे को अपन ने कवर किया था। अगेन फिर से ये मुद्दा सामने आ रहा है। तो ये इस चीज को देखते हुए एक अंडरस्टैंडिंग आपको बिल्डअप करने की आज की रेट में China जो है वो हांगकांग के ऊपर कंट्रोल करने के ऊपर पूरी तरह से फोकस कर रहा है, राइट। तो ये था पूरा एक टॉपिक जिसका एक आपको आइडिया होना चाहिए। बट अभी ये टॉपिक खत्म नहीं हुआ है। जॉइंट डिक्लेरेशन जो है सीनो और ब्रिटिश का, यानी कि China और ब्रिटेन का, तो उसको अपन थोड़ा सा देखते हैं। तो ये एग्रीमेंट साइन हुआ था ब्रिटेन और China के द्वारा 1984 में। थोड़ा सा ईयर याद रखना क्योंकि ये इस प्रकार का जो टॉपिक है ये लगातार news में है, तो ईयर इसलिए याद रखने के लिए कह रहा हूं क्योंकि civil services में आपसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करने वाले क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि ये फलाना एग्रीमेंट्स हैं, इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज कीजिए। तो सीनो जो ब्रिटिश जॉइंट डिक्लेरेशन अगर आता है तो आपको 1984 थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो ये हांगकांग को लेकर था ये एग्रीमेंट और दोनों सरकारों ने एग्री किया। एक्चुअली में हुआ यह था कि ब्रिटेन ने 1840 में ओपियम वॉर जो हुआ था, तो उस समय जो China की ये जो टेरिटरी थी हांगकांग, उसको अपने कंट्रोल में ले, ले, ले लिया था। फिर बाद में जाकर ब्रिटेन ने वापस किया 1984 में इस एग्रीमेंट के तहत China को हांगकांग की टेरिटरी, राइट। और उसके बाद ये जो डिक्लेरेशन जो सामने हुआ था, जो एग्रीमेंट जो दोनों कंट्रीज ने सामने किया था, साइन किया था, इस एग्रीमेंट को यूनाइटेड नेशन में भी डिपॉजिट कर दिया, जिससे कि यूनाइटेड नेशन को भी इस एग्रीमेंट के बारे में पता हो, तो इंटरनेशनल कंसेंट के तौर पर इस चीज को वहां पर भी रख दिया गया, राइट। इसके अलावा इस जॉइंट डिक्लेरेशन के मेन पॉइंट्स क्या क्या थे, तो China की जो बेसिक पॉलिसीज हैं हांगकांग के रिगार्डिंग, तो वो अनचेंज रहेंगी 50 सालों तक, यानी कि इस एग्रीमेंट के अंदर जो भी चीज लिखी गई है, जो भी स्पेशल पावर्स दी जा रही है हांगकांग को, हांगकांग को एक ऑटोनॉमस क्षेत्र के तौर पर जो प्रोवाइड करने की बात हो रही है, वो 50 इयर्स तक, यानी कि इस एग्रीमेंट से 50 इयर्स तक वैसी की वैसी रहेंगी, China उसको चेंज नहीं कर सकता है, राइट। तो ये वाली चीज है। बट अभी क्या देख रहे हैं हम लोग कि China इस जॉइंट डिक्लेरेशन को चेंज कर रहा है, हेंस इसका पहला ही पॉइंट हम लोग को बता रहा है कि China उल्लंघन कर रहा है इस जॉइंट डिक्लेरेशन का, क्योंकि यहां पर एक नए रूल्स रेगुलेशंस लेकर आ रहा है। अभी इसने रूल्स लेकर आ गए जिसके तहत ये डिस्क्वालीफाई कर रहा है इलेक्टेड असेंबली मेंबर्स को नए रूल्स के तहत। तो कहीं हम देख रहे हैं ना कि इसके रूल्स के अंदर ये चेंजेस कर रहा है कि जो हांगकांग के अंदर जो नियम जो चलेंगे, जो कि हांगकांग खुद डिसाइड करेगी कि कैसे नियम हांगकांग के अंदर चलने चाहिए, तो उन नियमों को चेंज कर रहा है China. तो कहीं ना कहीं हमने क्या देखा, ये इसका उल्लंघन किया जा रहा है जॉइंट डिक्लेरेशन का। दूसरी बात, यहां पर यह भी ऑटोनॉमी की यहां पर बात हो रही है, वो सेम ही चीज जो मैंने भी आपको पढ़ाई। इसके अलावा हांगकांग का लीगल और जुडिशियल सिस्टम वो भी 50 सालों तक एज इट इज रहेगा 1997 के बाद से, राइट। कि हांगकांग जो है उसका जो जैसे कि हांगकांग के अंदर आप देखेंगे कि खुद की उनकी कोर्ट है, राइट, खुद का उनका जुडिशियल सिस्टम है, लीगल सिस्टम उसका खुद का है, राइट, तो उसको भी China चेंज नहीं कर सकता। हांगकांग का वो जो लीगल और जुडिशियल सिस्टम है वो एज इट इज रहेगा 50 इयर्स तक, स्टार्टिंग फ्रॉम 1997। इसके अलावा इस डिक्लेरेशन में यह भी मेंशन किया गया था कि ब्रिटेन जो है वो 1984 से लेकर 1997 तक हांगकांग के एडमिनिस्ट्रेशन को देखेगी और फिर चाइनीज गवर्नमेंट जो है वो कॉपरेट करेगी इस एग्रीमेंट में लिखी हुई चीजों को, राइट। बाद में तो देखो जैसे कि हम देखते हैं ना हमारी कंट्री के अंदर जो लेजिस्लेचर है उसमें एंग्लो इंडियंस भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट, बट अभी वो एंग्लो इंडियन का क्लॉज आपको पता होगा कि अब वो बंद कर दिया गया, खत्म हो गया अभी वो वो वाला क्लॉज, राइट, रिजर्वेशन का जो हम लोग देखते हैं। बट हांगकांग के अंदर भी सेम इसी प्रकार की चीज है। हांगकांग के अंदर जो जो ब्रिटिश जो लोग हैं, यानी कि हांगकांग के अंदर जो आज की डेट में ब्रिटिश रेसिडेंट रह रहे हैं, राइट, तो वो लोग भी पार्टिसिपेट करते हैं हांगकांग की लेजिस्लेचर के अंदर, राइट। तो ये वाली चीज भी है और कहीं ना कहीं से ब्रिटेन जो है वो आज भी हांगकांग के ऊपर कंट्रोल रखता है, राइट, इनडायरेक्ट कंट्रोल रखता है, उनको एडवाइस करता है। बहुत सारी इस प्रकार के कॉन्टेक्ट हांगकांग और ब्रिटेन के बीच में हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। बट बीजिंग जो है, China जो है वो उसके ऊपर कंट्रोल कर रहा है और ये वाली चीज 2014 से काफी ज्यादा खराब हो गई है जब China ने एक व्हाइट पेपर जो है वो जारी किया था। व्हाइट पेपर के तहत वो एक कॉम्प्रिहेंसिव ज्यूरिसडिक्शन चाह रहा था हांगकांग के ऊपर, राइट, यानी कि पूरी तरह से हांगकांग के ऊपर कंट्रोल करने के ऊपर ये फोकस कर रहा था व्हाइट पेपर के तहत। और फिर चीजें जो है वो खराब होती चली गई और आज की डेट में कुछ कुछ चीजें समय समय पर हम लोग को ऐसी देखने को मिलती है कि China आज की डेट में पूरी तरह से कोशिश कर रहा है कि हांगकांग जो है वो पूरा कंट्रोल उसके अंदर आ जाए। और इवन पता है आपको, China ने ये तक कह दिया था कि ये जो एग्रीमेंट जो हुआ है, ये एग्रीमेंट 1984 से लेकर 1997 तक का था, 50 सालों का नहीं था। यानी कि अब ये बोलने, इसने बोलना ये भी शुरू कर दिया कि ये मान ही नहीं रहा है कि ये एग्रीमेंट जो है वो 50 साल तक वैलिड रहेगा। ये एग्रीमेंट की वैलिडिटी सिर्फ 1984 से लेकर, यानी कि जिस समय ये एग्रीमेंट हुआ था तब से लेकर 1997 तक थी, जब तक ब्रिटेन जो है वो इसके ऊपर एडमिनिस्टर कर रही थी हांगकांग के ऊपर। उसके बाद से इसका कहना है कि China जो है वो पूरी तरह से कंट्रोल कर सकती है हांगकांग को। तो ये इस प्रकार, अब आप जानते हो China के नेचर को, China की एक्टिविटीज को, कि हर बार वो पलटता है ही हर चीज के लिए, राइट। तो वैसे ही इसने इस एग्रीमेंट को भी अभी बोल रहा है कि ये एग्रीमेंट जो है वो नल एंड वॉइड है, क्योंकि ये एग्रीमेंट की वैलिडिटी सिर्फ एक लिमिटेड पीरियड तक थी जो कि कब की ओवर हो चुकी है। तो ये चीजें तो कहीं ना कहीं से China का संकेत क्लियर नजर आ रहा है कि ये हांगकांग के ऊपर पूरी तरह से कंट्रोल करना चाह रहा है। तो ये इस तरीके की अंडरस्टैंडिंग आप लोग को इस टॉपिक से रिलेटेड होनी चाहिए, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। बात करें गाइस तो देखिए, India officially regional comprehensive economic partnership का हिस्सा नहीं है। मई 15 डेडलाइन थी, इसमें India को बताना था कि इसको RCEP ज्वाइन करना है कि नहीं करना, बट हम लोगों ने RCEP को ज्वाइन नहीं किया। तो ये RCEP है क्या, इसको अपन समझते हैं। तो ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए गाइस, एक सामान अगर एक कंट्री से निकलकर दूसरी कंट्री में एंटर होता है, जैसे India से सामान जो है वो गया China के अंदर या China से सामान India के अंदर आया, राइट, तो जो भी सामान कंट्री के अंदर एंटर होता है, इंपोर्ट होता है जो भी सामान, उस सामान के ऊपर कस्टम ड्यूटीज या फिर इंपोर्ट ड्यूटीज लगाई जाती है। इसके बारे में आप सभी लोग जानते हैं, राइट। बट ये जो रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप है, ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। इसका मतलब क्या है कि जो भी कंट्रीज इस पर्टिकुलर पार्टनरशिप की मेंबर कंट्रीज हैं, जिन भी कंट्रीज ने इसको साइन किया है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप को, तो उन कंट्रीज में जो सामान एंटर होता है, यानी कि इन कंट्रीज के बीच में जब सामान इंपोर्ट होता है, एक्सपोर्ट होता है, तो उसके ऊपर कस्टम ड्यूटीज जो है वो कम लगाई जाएंगी, राइट। तो ये बेसिकली ट्रेड को बूस्ट करने के लिए होता है इस प्रकार की पार्टनरशिप, इस प्रकार के एग्रीमेंट्स, राइट। जैसे कि कल अपन ने बात करी थी जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस के बारे में यूनाइटेड स्टेट्स की, आपको पता होगा, तो इसमें अपन ने चर्चा करी थी कि यूनाइटेड स्टेट्स डेवलपिंग कंट्री का सपोर्ट करती है कि डेवलपिंग कंट्री से जो सामान यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर एंटर होता है, कुछ अड़तालीस सौ प्रोडक्ट्स हैं ऐसे जो यूनाइटेड स्टेट्स अलाउ करती है कि वो प्रोडक्ट्स जब यूनाइटेड स्टेट्स में एंटर होंगे तो उन प्रोडक्ट्स के ऊपर कस्टम ड्यूटीज कम लगाई जाएगी। वैसे ही RCEP एक ऐसी पार्टनरशिप है जिसमें जो कंट्रीज हैं, ये जो पार्टनर कंट्रीज, इनके बीच में जो सामान इंपोर्ट हो रहा है, एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, यानी कि एक कंट्री दूसरी कंट्री में जो सामान भेज रही है, तो वो जो कंट्री है जिसमें ये सामान आ रहा है, यानी कि RCEP की मेंबर कंट्री का, तो उस सामान के ऊपर कस्टम ड्यूटीज कम लगाई जाएंगी, राइट। तो ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, ट्रेड को बूस्ट करने का एग्रीमेंट हम लोग को देखने को मिलता है। ओरिजिनली एशिया पैसिफिक क्षेत्र की 16 कंट्रीज थी, बट आज की डेट में ये 15 कंट्री का एग्रीमेंट हम लोग को नजर आ रहा है, regional comprehensive economic partnership agreement. तो एशिया पैसिफिक क्षेत्र की ये कंट्रीज हैं, राइट। और अब बताया जा रहा है कि ये November 15 को साइन होना था, ये हो चुका है, ये एग्रीमेंट साइन, और India इसकी मेंबर कंट्री नहीं है। और ये China, Australia, South Korea, Japan और ASEAN की association of South East Asian nation की 10 कंट्रीज में शामिल है। तो टोटल 10 प्लस 5 कंट्री का ये एक एग्रीमेंट हम लोग को देखने को मिला है, राइट। इस एग्रीमेंट के तहत ये कंट्रीज जो है वो अपने टैरिफ्स और ड्यूटीज जो है वो ड्रॉप करेंगी मेंबर कंट्रीज के साथ, और फ्री फ्लो हम लोग को ट्रेड या गुड्स और सर्विसेज का देखने को मिलेगा, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में मैंने भी आपको एक्सप्लेन कर ही दिया ऑलरेडी। बट India ने इस एग्रीमेंट को साइन नहीं किया। क्यों नहीं किया? अब देखो, ऑलरेडी China जो है वो माल को डंप करता है India के अंदर। माल को डंप करने का मतलब क्या होता है कि China सस्ते रेट वाले जो अपने सामान होते हैं वो India के अंदर भर देता है। उससे हमें क्या नुकसान होता है? हमारे यहां जैसे कि हमारी एक कंपनी है, ठीक है, ये एक कंपनी एक मोबाइल बनाती है ये, ठीक है। अब ये कंपनी हमारे यहां मोबाइल बना रही है, अब ये मोबाइल की कीमत दस हजार की है, बट China से जो मोबाइल आया वो पांच हजार का आया, तो हमारी कंट्री में जो कंज्यूमर्स हैं वो किस सामान को खरीदेंगे?
सस्ते सामान को खरीदेंगे ना, लॉजिक लगाओ, तो सस्ते सामान को खरीदेंगे। तो ये China के सामान को खरीदा जा रहा है, हमारी हमारी कंट्री में जो सामान बन रहा है उसको हमारी कंट्री के लोग नहीं खरीद रहे हैं, इंपोर्टेड सस्ते प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं। तो ये China इसी प्रकार की पॉलिसी खेलता है। China क्या करता है, ऐसे प्रोडक्ट जो है सस्ते दाम के चीप प्रोडक्ट्स, खराब क्वालिटी के ये और सस्ते रेट वाले प्रोडक्ट ये प्रोवाइड करा देता है दूसरी कंट्री के अंदर। तो इस प्रकार से इसने हमारी कंट्री के अंदर भी बहुत बार डंपिंग करी है ऐसे प्रोडक्ट्स की, आप खुद ही जानते हैं। तो डंपिंग के कारण नुकसान क्या होता है, हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती है उनको नुकसान हो जाता है, राइट। हमारे यहाँ जो हम हम जो हमारे यहाँ जो वर्कर्स हैं जो काम कर रहे हैं, राइट, प्रोडक्ट्स को बनाने के ऊपर, बट वो प्रोडक्ट्स मार्केट में बिक नहीं रहे। अब जब वो प्रोडक्ट मार्केट में बिकेंगे नहीं तो कंपनी बंद हो जाएगी, कंपनी बंद हो जाएगी तो वर्कर्स को निकाल दिया जाएगा जॉब से, वो उनको जॉब नहीं मिलेगी। तो क्या हो रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट का इशू हो रहा है। और दूसरी बात, अगर हमारी कंट्री के प्रोडक्ट अगर हमारे लोग परचेस करेंगे, हमारी कंट्री की जो जनता है वो परचेस करेगी, तो हमारी जीडीपी इंक्रीज होगी, राइट, क्योंकि पैसा जो है वो हमारी कंट्री के अंदर ही बनेगा, राइट। बट अगर दूसरी कंट्री के प्रोडक्ट को अगर हम लोग परचेस कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, वो पैसा दूसरी कंट्री को दे रहे हैं। तो फायदा किसका हो रहा है यहां पर, पैसा हमारा बाहर जा रहा है ना। इंपोर्ट इंपोर्टेड प्रोडक्ट्स अगर ज्यादा हम लोग परचेस करेंगे तो पैसा हम लोग बाहर भेजेंगे, बट अगर हमारी कंट्री के प्रोडक्ट्स हम लोग ज्यादा परचेस करेंगे तो पैसा हमारी कंट्री के अंदर रहेगा, इंप्लॉयमेंट जनरेट होगी, बूस्ट होगी इंप्लॉयमेंट, और हमारी कंट्री की तरक्की होगी, हमारी कंट्री डेवलप होगी, राइट। तो ये वाली चीज है, इसलिए तो हम लोग Aatmanirbhar Bharat लेकर आए कि हमारी कंट्री के अंदर ही हम लोग सामान वगैरह बनाएं, राइट, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग हमारी कंट्री के अंदर ही प्रोडक्ट्स की हो, जिससे कि बाहर के प्रोडक्ट्स हम लोग कम से कम उपयोग करें और हमारी कंट्री के ही प्रोडक्ट्स हम लोग ज्यादा से ज्यादा उपयोग करें। तो इस पर हम लोग आज की डेट में टारगेट कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं। बट China क्या करती है, China हमारी कंट्री में डंप कर देती है। जैसे कि ये RCEP की अगर हम लोग बात करें तो 105 बिलियन यूएस डॉलर जो है उसका India ट्रेड डेफिसिट करती है RCEP नेशंस के साथ, यानी कि इन RCEP जो कंट्रीज हैं इनके बारे में मैंने भी आपको बताया, 10 आसियान कंट्री और ये 5 कंट्रीज, तो इनसे जो India का ट्रेड होता है ना, इसमें India लॉस में चल रही है, ट्रेड डेफिसिट हो रहा है कि हम लोग जितना एक्सपोर्ट नहीं करते हैं उससे कई ज्यादा हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं, तो इसमें हमें नुकसान ऑलरेडी हो ही रहा है, राइट। तो हम लोग ऑलरेडी ट्रेड डेफिसिट में, जिसमें सबसे बड़ा ट्रेड डेफिसिट जो है वो 54 बिलियन यूएस डॉलर का वो इकलौता China प्रोवाइड कराती है, यानी कि China हमारी कंट्री के अंदर इतने सारे माल भेज दे, माल सामान भेज देती है, राइट। तो जिसके चलते हमारी कंट्री की जो डोमेस्टिक कंपनीज वगैरह जो है, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग जो कंपनीज है, मार्केट जो है, तो उसको नुकसान हो रहा है, राइट, China के कारण। तो अभी हमने इस RCEP को क्यों ज्वाइन नहीं किया, राइट, क्योंकि यहां पर China है, China RCEP का पार्ट है। इस चीज को आप समझना, देखो ध्यान से समझिएगा, क्योंकि अभी ये जो टॉपिक news में आया है ना, ये इसलिए news में आया क्योंकि India और ASEAN कंट्रीज ये अब तरीके निकालेंगे कि कैसे ये कंट्रीज के बीच में ट्रेड को एक्सपेंड करें, राइट, क्योंकि RCEP का हिस्सा India नहीं है, बट फिर भी India और ASEAN के बीच में ये डील की बात कर रहे हैं। बट India ने RCEP को क्यों ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि यहां पर बैठी है China, राइट, तो इसीलिए ज्वाइन नहीं किया, स्पेशली China को मेनली टारगेट किया क्योंकि China से हमें काफी ज्यादा नुकसान होता है, और अगर India RCEP की मेंबरशिप ले लेती है, राइट, साइन कर लेती है, तो ऑब्वियसली बात है कि जब China से India के अंदर जो प्रोडक्ट एंटर करेंगे उस पर हमें इस एग्रीमेंट का पालन करते हुए जो कस्टम ड्यूटीज है उसको डिक्रीज करके रखना होगा, राइट। इसके तहत China और भी ज्यादा माल हमारी कंट्री में डंप कर देगा और हम लोग फिर उसको अवॉइड भी नहीं कर सकेंगे क्योंकि हम लोग इस एग्रीमेंट का हिस्सा होंगे। तो इसीलिए हमने China को इग्नोर करने के पर्पज से या उसको उसको शामिल, क्योंकि China RCEP के अंदर है, तो हम लोग अगर RCEP में जाते तो हमें China के साथ डील करनी ही पड़ती मजबूरन तौर पे, तो इसलिए हमें China को साइडलाइन करना था, तो इसलिए हमने इसको ज्वाइन नहीं किया। तो मेनली RCEP को नहीं ज्वाइन करने का जो India का जो डिसीजन है वो China है स्पेशली, राइट। तो China के कारण हमने ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि अभी news में क्या बताया जा रहा है, news में यही बताया जा रहा है ना कि India और ASEAN, ASEAN के अंदर दस कंट्री हैं, ये बताया जा रहा है कि ये तरीके निकालेंगे कि कैसे ये कंट्रीज एक्सपेंड करें अपने ट्रेड को, राइट। बट India ने RCEP को ज्वाइन नहीं किया क्योंकि China है यहाँ पे। तो ये लॉजिक और ये कंसेप्ट आपको समझना है कि India ने क्यों एग्जैक्टली RCEP को ज्वाइन नहीं किया, क्योंकि India ने तो मोटे मोटे तौर पर बोल दिया कि हमारा ट्रेड डेफिसिट होता है इन कंट्रीज के कारण, हमें लॉस होता है, बट हमने ये भी बताया कि सबसे ज्यादा लॉस हमें China के कारण हो रहा है, राइट। और दूसरे ही मूवमेंट पे हमने डील करने पर बात करी ASEAN के साथ कि ASEAN के साथ हम अलग से एक डील कर लेंगे, बट हमें China के साथ कोई डील नहीं करनी है, राइट, क्योंकि ये हमारे इंडियन मार्केट्स में फ्लड कर देती हैं। जैसे China से आते हैं मैन्युफैक्चर्ड गुड्स और न्यूजीलैंड से डेयरी प्रोडक्ट्स आते हैं, तो ये दो कुछ कंट्रीज हैं जो कि हमारे इंडियन मार्केट्स के अंदर फ्लड कर देती हैं, यानी कि सामान जो है वो इंडियन मार्केट के अंदर आ जाता है, इंपोर्टेड सामान, और हमारी जो डोमेस्टिक कंपनीज वगैरह जो हैं उनको नुकसान पहुंचता है। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। और India जो है वो दूसरे कुछ रूल्स रेगुलेशंस ढूंढ रहा है जिसके तहत वो ASEAN कंट्रीज के साथ जो है वो अपनी एक पार्टनरशिप जो है वो क्रिएट करेगा और अलग से ट्रेड को एक्सपेंड करने पर फोकस करेगा। क्योंकि देखो अल्टीमेटली हमें आने वाले समय में चाहिए मार्केट। हम लोग इस तरीके से इंटरनेशनली, अब देखो एक चीज और समझना इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में कि आज की रेट में जो हम लोग ने इस एग्रीमेंट को साइन नहीं किया है तो उसके पीछे तो China था, ये बात तो हमने जान ली, समझ ली, बट हमें दूसरी कंट्री को भी उदास नहीं करना है। हमें आने वाले समय में चाहिए एक बड़ा मार्केट, क्योंकि हम बन रहे हैं Aatmanirbhar Bharat के तहत एक मैन्युफैक्चरिंग हब, तो हमें फ्यूचर की देखते हुए चलना है। अगर हम आज से ही दूसरी कंट्रीज के साथ अपने टर्म्स खराब कर लेंगे, सभी कंट्रीज को बिल्कुल नो कर देंगे कि नहीं हमें आपके साथ कोई ट्रेड नहीं करना है, हमें तो आत्मनिर्भर बनना है, तो चीजें गलत हो जाएगी। क्योंकि अगर आज ही आज से ही अगर हम लोग प्यार से दूसरी कंट्रीज के साथ चलते रहेंगे, सिवाय कुछ कंट्रीज को छोड़कर, क्योंकि जिनके साथ हमारे उतने टर्म्स अच्छे नहीं है, जैसे कि China, उसके साथ हमारे टर्म्स अब खराब हो गए हैं, राइट। और दूसरी बात, China हमारे लॉस के लिए ही काम करती है, और सेकेंडली China के साथ तो हमें कंपीट करना ही है, तो हमें चाहिए एक बड़ा मार्केट, और बड़ा मार्केट के लिए हमें जो ये कंज्यूमर्स है, कंज्यूमर इन द सेंस ये दूसरी कंट्रीज, तो इनके साथ हमें अपने रिलेशंस डेवलप करते हुए चलना है। तो इसलिए India ने स्ट्रेटेजिकली आगे की चीजों को सोचकर ASEAN के साथ ये बात करी कि हम आगे चल के आपके साथ डील करेंगे, राइट, ट्रेड की, ट्रेड को एक्सपेंड करने की, बट RCEP का हिस्सा हम नहीं बनने वाले हैं, क्योंकि हमने क्लियरली बता दिया कि ये China है जिसको हम टारगेट कर रहे हैं, इसलिए हम यहां पर नहीं आए, ठीक है। तो ये एक अंडरस्टैंडिंग आपको इस टॉपिक के अंदर इस प्रकार की होनी चाहिए।
अब नेक्स्ट टॉपिक जो है, इसमें Pneumonia और Diarrhoea की एक Progress Report सामने आई है। हर साल ये रिपोर्ट रिलीज करती है इंटरनेशनल वैक्सीन एक्सेस सेंटर, और इस रिपोर्ट के अंदर बताया जा रहा है कि India ने प्रोग्रेस करा है वैक्सीनेशन कवरेज के ऊपर। इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग जो है वो आज की रेट में वैक्सीन का एक्सेस प्रोवाइड कराने में सक्षम होते जा रहे हैं कि पहले के समय पे हमारे यहाँ जो जनता है, जो पॉपुलेशन है, उसको वैक्सीन नहीं मिल पाती थी, उसका एक्सेस नहीं मिल पाता था, बट आज की रेट में मिल पा रहा है। हम लोग जो बच्चों की जो मृत्यु होती है Pneumonia के कारण, Diarrhoea के कारण, उसको हमने कम किया है क्योंकि हम वैक्सीन प्रोवाइड करा पा रहे हैं बच्चों को, राइट। वैक्सीन का एक्सेस हमारी कंट्री के अंदर मिल पा रहा है हमारी जनता को, राइट। और इसके अलावा पूरे दुनिया भर के हेल्थ सिस्टम्स की बात करें या फिर पूरे दुनिया भर की बात करें तो पूरे दुनिया भर में वैक्सीन के एक्सेस जो है वो कम है, बट India के अंदर वैक्सीन का एक्सेस काफी ज्यादा है। ये 90% कवरेज India के अंदर वैक्सीन का बताया जा रहा है। टोटल हमारे 5 वैक्सीन है जिसको हम लोग टारगेट करते हैं, उनमें से 3 वैक्सीन की अगर हम लोग बात करें तो उस पर हम लोग 90% तक जो है वो टारगेट कर पा रहे हैं, यानी कि हर 10 में से एक, एक व्यक्ति ही छूट पाता है, बाकी 9 व्यक्तियों तक वैक्सीन जो है वो अवेलेबल हो पा रही है। तो ये एक अच्छी अचीवमेंट है हम लोग को देखने को मिल रहा है India के अंदर, राइट। तो एक अच्छी चीज तो आई है, बट हाँ फिर भी कमियां हैं क्योंकि 5 में से 3 ही हो पा रही है, 2 तो अभी भी नहीं हो पा रही है। और ये वैक्सीन कौन सी कौन सी है? Diphtheria, pertussis, tetanus, DPT vaccine जिसको बोलते हैं, मीजल्स हो गई, राइट। इसके अलावा हीमोफिलियस इन्फ्लुएंजा टाइप बी, उसके अलावा पीसीवी न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन, फिर रोटा वायरस वैक्सीन। तो ये कुछ 5 वैक्सीन हैं जिस पर हम लोग मेनली टारगेट करते हैं। India ने इवन 100 दिन का जो एजेंडा था India का, उसको भी इसने कंप्लीट कर दिया और 100 दिन के अंदर अंदर रोटा वायरस वैक्सीन को स्केल अप कर दिया है, यानी कि बढ़ा दिया है, राइट, रोटा वायरस वैक्सीन को और उसके एक्सेस को भी इंक्रीज कर दिया, यानी कि सुनिश्चित करने के लिए कि रोटा वायरस वैक्सीन हर जगह अवेलेबल हो पाए, तो इस पर भी India ने सक्सेसफुली काम किया है। और इसी के तहत जो वैक्सीन को हम लोग ने एक्सपेंड किया है, तो उसी के तहत हमने 26 मिलियन बच्चों जो न्यूबॉर्न बेबीज जो होते हैं ना, उनको इन सब वायरस से बचा लिया है, प्रोटेक्ट कर लिया है वैक्सीन प्रोवाइड करा के। बट हालांकि अभी भी हम लोग 4 टारगेट्स को अचीव नहीं कर पाए, जैसे ब्रेस्ट ब्रेस्ट फीडिंग हो गया, इम्यूनाइजेशन हो गया, केयर सीकिंग एंड एंटीबायोटिक्स हो गया, ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन हो गया, जिंक सप्लीमेंटेशन हो गया। तो ये सब कुछ टारगेट्स हैं, इनको हम लोग अचीव नहीं कर पाए हैं अभी भी, ठीक है। और Pneumonia और Diarrhoea की बात करेंगे तो लीडिंग किलर्स इनको कहा जाता है, क्योंकि Pneumonia और Diarrhoea जो कि प्रिवेंटेबल डिजीज है, यानी कि ये प्रिवेंट हो सकती हैं, इसके बावजूद भी बच्चों की मौत होती है। अगर हम लोग बात करें कितने बच्चों की मौत होती है, 2 मिलियन बच्चों की मौत इस चीज के कारण होती है। 5 साल से कम की उम्र के जो बच्चे हैं ना, तो उनमें से 29% बच्चे जो हैं उनकी मौत Pneumonia और Diarrhoea के कारण होती है। 2 मिलियन माने कि 20 लाख, 20 लाख लोगों बच्चों की, छोटे बच्चों की मौत हो जाती है वैक्सीन ना मिलने के कारण, राइट। जिस चीज को हम प्रिवेंट कर सकते थे बावजूद उसके मौत हो रही है, राइट। तो इसीलिए हम लोग को इसको रोकना है और इसीलिए हमने वैक्सीन के एक्सेस जो है वो मिल सके, वैक्सीन जो है वो मिल सके लोगों को, इस चीज को सुनिश्चित करते हुए हम लोगों ने इसको बढ़ाया है और उस पर काम किया है। तो ये रिपोर्ट कह रही है कि India ने सक्सेसफुली अच्छा काम किया है, बट कुछ कमियां हैं जिस पर हम लोग आज की डेट में काम कर रहे हैं। तो कुल मिला के ओवरऑल अगर कंक्लूड करें इस टॉपिक को, तो India जो है वो वैक्सीनेशन के मामले में सही काम कर रही है, हेल्थ केयर सेक्टर में इंप्रूवमेंट India के अंदर नजर आया है, राइट, इस रिपोर्ट के तहत। अब यहां पर बात हो रही है Aatmanirbhar Bharat Rozgar Yojana की। तो ये नई स्कीम आई है यूनियन मिनिस्टर फॉर फाइनेंस के द्वारा इसको अनाउंस किया गया है इस नई स्कीम को। और ये स्कीम के अंदर है क्या, तो सिंपल सी चीज आपको याद रखनी है, एक कंपनी जिसने कोरोना वायरस के पीरियड में एम्प्लॉइज को एम्प्लॉयमेंट दी है, जॉब दी है, एम्प्लॉइज वगैरह को जॉब पे रखा है, राइट, तो ऐसी कंपनी को बेनिफिट मिलेगा इस पर्टिकुलर स्कीम का, और उन एम्प्लॉइज को भी इस स्कीम का बेनिफिट मिलेगा जिनको जॉब मिली है। तो ये है क्या पूरा ओवरऑल सिनेरियो, उसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं। अब प्रोविडेंट फंड के बारे में आप लोग सभी लोग जानते हैं प्रोविडेंट फंड क्या होता है, राइट। प्रोविडेंट फंड में जो है आपकी सिक्योरिटी सेफ्टी के लिए, यानी कि एम्प्लॉय की सिक्योरिटी सेफ्टी के लिए पैसा जो है वो रखा जाता है। जैसे कि कुछ पैसा एम्प्लॉयर रखता है, कुछ पैसा आपकी सैलरी से कट के वो उस प्रोविडेंट फंड के अकाउंट में जो है वो जाया जाता है, राइट। उस प्रोविडेंट फंड के पैसे को आप निकाल भी सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग, उस पर वो पैसा निकलता भी है। वो बेसिकली सोशल सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से वो अमाउंट जो है वो वहां पर एक अकाउंट में रखा जाता है। तो ये फॉर्मल सेक्टर जॉब में हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो ऐसी कोई कंपनी जो कि ईपीएफओ रजिस्टर्ड कंपनी है, राइट, जिसके यहाँ एम्प्लॉइज का प्रोविडेंट फंड जाता है, बनता है प्रोविडेंट फंड अकाउंट, तो ऐसी कंपनी ने अगर किसी नए एम्प्लॉय को शामिल किया है अपनी कंपनी के अंदर कोरोना वायरस के पीरियड में, राइट, जिस पीरियड में लोगों को जॉब से निकाला जा रहा था, तो उस पीरियड में अगर किसी कंपनी ने किसी को जॉब दी है, राइट, तो पहली कंडीशन वो कंपनी ईपीएफओ रजिस्टर्ड होनी चाहिए। इसमें एक चीज ये शामिल है कि एक ऐसे व्यक्ति को जॉब दी है जिसका पहले से ईपीएफओ अकाउंट नहीं है, ईपीएफओ में वो व्यक्ति रजिस्टर्ड नहीं है, राइट, तो उसको जॉब दी है, या फिर उसको जॉब से निकाल दिया गया तो उसको जॉब पर रखा है, यानी कि जिसका ऑलरेडी अकाउंट था और वो पहले निकल गया था, किसी कंपनी से उसको निकाल दिया गया था, बट किसी दूसरी कंपनी ने इसको रख लिया है जॉब में, राइट। यानी कि ऐसे पीरियड में जिस पीरियड में लोगों को जॉब से निकाला जा रहा था, उस पीरियड में अगर किसी कंपनी ने एम्प्लॉयमेंट दी है, किसी को जॉब प्रोवाइड करी है, राइट, तो उस कंपनी को ईपीएफओ का लाभ मिलेगा। कैसे लाभ मिलेगा? तो आप जानते हैं इस ईपीएफओ के तहत कुछ अमाउंट जो है वो एम्प्लॉयर को रखना रहता है और कुछ अमाउंट एम्प्लॉय के सैलरी से कटता है। तो इसमें बताया जा रहा है कि एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन है उसकी वेजेस का 12% और एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन है उसके वेजेस का 12%, तो टोटल 24% जो ये कंट्रीब्यूशन है तो वो प्रोवाइड कराएगी सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड कराएगी ये सब्सिडी, यानी कि एम्प्लॉयर को 12% जो है वो नहीं देना होगा, ना एम्प्लॉय को देना होगा। अगर कोई कंपनी जिसके अंदर 1000 एम्प्लॉयज तक रहते हैं, यानी कि किसी कंपनी में जो, जो 1000 एम्प्लॉयज होते हैं, कोई ऐसी कंपनी जो 1000 एम्प्लॉयज तक हायर करती है, तो ऐसी कंपनी में ये लाभ प्रोवाइड किया जाएगा। और ऐसी कंपनी जिसमें 1000 से ज्यादा एम्प्लॉयज होते हैं उसमें सिर्फ एम्प्लॉय का जो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड का जो कंट्रीब्यूशन है वो सब्सिडाइज किया जाएगा 12% का। तो ये वाला लाभ जो है वो इस स्कीम के अंदर प्रोवाइड किया जा रहा है, राइट। इसमें सिर्फ एक कंडीशन है कि ये उन्हीं पर्टिकुलर एम्प्लॉय को प्रोवाइड किया जाएगा जिनकी सैलरी 15,000 से कम की है। तो सिंपल सी चीज बस आपको ये वाली याद रखनी है। और ये स्कीम 1 अक्टूबर से लेकर 30 जून 2021 तक हम लोग को देखने को मिल रही है। तो सिंपल सी चीज याद रखो, ये उन कंपनीज को इंसेंटिव प्रोवाइड कराएगी जिन कंपनीज ने कोरोना वायरस के समय पर लोगों को जॉब्स दी है, right. First point. Second point, देखो सिर्फ कोरोना वायरस के समय पर नहीं, अभी 1 अक्टूबर के बाद से भी जो भी कंपनी जॉब दे रही है एम्प्लॉइज वगैरह को, तो कुल मिलाकर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करने को लेकर ये स्कीम है, राइट। क्योंकि अभी कोरोना वायरस के समय पर काफी सारे लोगों को जॉब से निकाल दिया गया है, तो यहां पर एक इंसेंटिव प्रोवाइड किया जा रहा है एम्प्लॉयर्स के लिए कि अगर आप जॉब्स पे रखते हो एम्प्लॉइज वगैरह को, जॉब्स वगैरह प्रोवाइड कराते हो लोगों को, तो आपको बेनिफिट प्रोवाइड किया जाएगा। आपका जो कॉन्ट्रीब्यूशन होता है एम्प्लॉयर का, एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड का, तो वो कंट्रीब्यूशन जो है वो आपको नहीं देना पड़ेगा। बट ये किनको नहीं देना पड़ेगा? जो कंपनी 1000 एम्प्लॉइज तक रखती है अपने पास, यानी कि 1000 एम्प्लॉइज जिन कंपनी में होते हैं उनको नहीं देना होगा, उनके एम्प्लॉयर्स को। बट जिन कंपनी के अंदर 1000 से ज्यादा एम्प्लॉइज होते हैं तो वहां पर जो एम्प्लॉय है, यानी कि जो एंटर हो रहा है जॉब में, तो उसको बेनिफिट मिल जाएगा, राइट। तो ये एक अच्छी चीज है हम लोग को देखने को मिल रहा है, इस प्रकार का इंसेंटिव जो है वो सरकार की तरफ से है, जिसको Aatmanirbhar Bharat Rozgar Yojana के नाम से जाना जा रहा है, राइट। और 15,000 सैलरी होनी चाहिए, बस ये वाला एक क्लॉज याद रखिएगा बस आप, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो कुछ मेजर्स Aatmanirbhar Bharat 3.0 के अंदर अनाउंस किए हैं यूनियन मिनिस्टर फॉर फाइनेंस के द्वारा, राइट। कुछ मेजर्स अनाउंस किए गए हैं, इसके अंदर शामिल किए गए हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि emergency credit line guarantee scheme जो है, जो कि micro small and medium enterprises, business, Mudra borrowers और इंडिविजुअल्स को प्रोवाइड की जाती है। कुछ दिनों पहले ही अपन ने इस टॉपिक को भी कवर किया हुआ है। तो इसको, इस स्कीम को एक्सटेंड कर दिया गया है 31 मार्च 2021 तक। इसके अलावा 10 और सेक्टर को शामिल किया है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के अंदर। कल ही अपन ने इस टॉपिक के बारे में चर्चा भी करी थी, आपको याद आ रहा होगा, राइट। इसके अलावा 18,000 करोड़ रुपए ऐड किए जा रहे हैं प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के अंदर। इसके अलावा यहां पर सपोर्ट किया जा रहा है कंस्ट्रक्शन और इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर। यहां पर जो गवर्नमेंट टेंडर्स जो हैं उनकी परफॉर्मेंस सिक्योरिटी और अर्नेस्ट डिपॉजिट मनी को रिलैक्स किया जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ तो देखो आप लोग को पता होगा गाइस कि जो कॉन्ट्रैक्टर्स वगैरह जो होते हैं उनका पैसा जो होता है वो लॉक हो जाता है। जैसे आपने सुना भी होगा, आपके अगर दोस्त यार कोई सिविल में होंगे तो आपको पता होगा कि वो जो कॉन्ट्रैक्ट वगैरह लेते हैं, सरकारी कॉन्ट्रैक्ट जब उनके पास आते हैं तो उस बीच उनको अपनी जेब से ही बहुत सारा पैसा लगाना होता है, राइट। फिर बाद में सरकार की तरफ से वो पैसा पास होता है, राइट। इवन कई बार ऐसा भी होता है, करप्शन की अगर बात करें थोड़ी, क्योंकि आप जानते हैं गाइस करप्शन तो है ऑलरेडी, अभी पूरी तरह से करप्शन तो खत्म हुआ नहीं है, तो कई बार पैसा निकालने के लिए भी पैसा देना पड़ता है अधिकारियों को जिससे पैसा रिलीज हो जाए, राइट। तो ये वाली चीज है इस प्रकार की। तो यहाँ पर यही चीज कही जा रही है कि उसमें उनको रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। इसमें 5 से 10% हुआ करता था परफॉर्मेंस सिक्योरिटी, उसको घटाकर 3% किया जा रहा है। जो कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं ना सरकारी टेंडर्स वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, इवन जो अभी चल रहे हैं ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट्स और पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस की जो कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह अभी चल रहे हैं, जो अभी एट प्रेजेंट एग्जिस्टिंग है, उनके ऊपर भी ये रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जा रहा है, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा कंस्ट्रक्शन जो है वो हो सके और ज्यादा से ज्यादा कॉन्ट्रैक्टर्स कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में शामिल हों, राइट, इन्वॉल्व हो, राइट, पीछे ना हटें इस चीज को देखते हुए। तो इसलिए ये फैसिलिटी उनको प्रोवाइड की जा रही है। साथ ही साथ सर्कल रेट और agreement value real estate income tax, जो कि इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 43 के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है, तो उसमें भी 10% से इसको बढ़ाकर 20% किया जा रहा है। और सरकार 6000 करोड़ रुपए इक्विटी इन्वेस्टमेंट करेगी, जो NIIF national investment and infrastructure fund जो हम लोग को देखने को मिलता है, इस फंड के तहत जो डेट प्लेटफॉर्म है, यानी कि जो ऑलरेडी कर्जे में हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, तो उनको आ, उन, मतलब जो ऑलरेडी कर्जे में है तो उनको रिलैक्स करने के लिए और वो इंफ्रास्ट्रक्चर जल्दी जल्दी बूस्टअप हो जाए, तो उसके लिए 6000 करोड़ रुपए सरकार की तरफ से ऐड किए जा रहे हैं। इसके अलावा 10,000 करोड़ रुपए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना में डाले जा रहे हैं, यानी कि इसका आउटले जो है वो बढ़ाया जा रहा है, जिसके तहत रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेट की जा सके, राइट। और हालांकि इसके बारे में भी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के बारे में भी चर्चा कर चुके हैं अपन, NIIF के बारे में भी चर्चा कर चुके हैं। तो जिन स्टूडेंट्स ने नहीं पढ़े ये पूरे टॉपिक्स, आपको पूरे टॉपिक्स पढ़ने हैं। प्रीवियस लेक्चर्स आप देखेंगे तो उसमें मिल जाएगा, या फिर मैगजीन में आप पूरे ये टॉपिक्स जो है वो सर्च कर लीजिएगा, आपको पूरे टॉपिक्स मिल जाएंगे, राइट, जो अपन ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। और अराउंड 3000 करोड़ एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक में भी शामिल किया जा रहा है, जिसके तहत जो प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट जो है उसको प्रमोट किया जा सके, राइट, जो कि Indian development and economic assistance scheme के अंडर हम लोग को देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ कोविड वैक्सीन के लिए 900 करोड़ रुपए भी डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी को प्रोवाइड किए जा रहे हैं आर एंड डी पर्पस के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर्पस के लिए। तो ये कुछ मेजर्स हैं जो कि Aatmanirbhar Bharat 3.0 के अंदर शामिल किए गए हैं, जिसको हम अपन ने देखा, चर्चा करी जिसके बारे में। और पेपर 2 से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। नाउ अपन पेपर 3 के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। कावेरी क्लास सबमरीन की यहां पर बात हो रही है, तो इंडियन नेवी की पांचवी Kaveri class diesel electric attack submarine है ये, आईएनएस वागिर। अब ये वजीर नहीं है, ये वागिर है, आईएनएस वागिर। इसको अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है मुंबई के माजागांव डॉक से। और दूसरे और वेसल्स इस क्लास की वैक्सीन के जो है वो है INS Kalvari, INS Khanderi, INS Karanj, INS Vela, INS Vagsheer. और इसके अलावा डीजल इलेक्ट्रिक ट्रांसमिशन सिस्टम इसमें हम लोग को देखने को मिल रहा है। ये अटैक सबमरीन है, राइट, या फिर इसको हंटर किलर टाइप सबमरीन के नाम से भी जाना जाता है। और इसको एंटी वॉरशिप में और anti submarine operation, intelligence gathering, surveillance और नेवल माइन लेइंग पर्पस के लिए उपयोग में लिया गया, लिया जाता है इस क्लास की सबमरीन को, राइट। इसके अलावा इसको प्रोजेक्ट 75 के अंडर बिल्डअप किया गया है। इसका डिजाइन जो है वो स्कॉर्पियन क्लास के ऊपर बेस्ड हम लोग को नजर आ रहा है। इसको तैयार करने वाली जो बॉडी है वो है एक public sector ship builder Mazagon Dock Limited, जो मुंबई के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है। और इसको डिजाइन और डेवलप किया गया है French defence major naval group, जिसको डीसीएनएस के नाम से जाना जाता था, और Spanish state owned entity Navantia, तो इनके द्वारा इसको डेवलप किया है और डिजाइन किया है इस सबमरीन को, राइट। और जो अभी अपन ने बात करी कुछ सबमरीन्स के बारे में, ऊपर यहां पर दूसरे वेसल्स के बारे में जो अपन ने अभी चर्चा करी थी, राइट। तो इसमें कलवारी जो जो वेसल है तो उसका नाम जो पड़ा है वो टाइगर शार्क के नाम से पड़ा है। वागीर की बात करें जो अभी लॉन्च हुई है तो इसका नाम एक सैंड फिश के नाम पर रखा गया है। कंदेरी की बात करें तो इसका नाम एक आइलैंड फोर्ट के द्वारा के नाम पर रखा गया है, जो कि बिल्डअप किया था छत्रपति शिवाजी के द्वारा, राइट। और करंज की अगर हम लोग बात करें तो इसका नाम भी साउथ मुंबई में एक आइलैंड है उसके नाम पर रखा गया है, राइट। और India के पास अभी दो चक्र और अरिहंत, तो ये न्यूक्लियर पावर्ड क्लास सबमरीन हम लोग को देखने को मिलती है। इसमें एक एक जो सबमरीन है इनकी चक्र की और अरिहंत की, तो ये एक एक सबमरीन इसकी न्यूक्लियर पावर्ड क्लास सबमरीन देखने को मिल रही है। इसके अलावा चौदह ऐसी सबमरीन हमारे पास है जो कि तीन क्लासेस डीजल इलेक्ट्रिक कैटेगरी की नजर आ रही है, वो है कलवेरी, शीशुमार और सिंधु घोष, ठीक है। तो ये बस बेसिक एक आइडिया आपको होना चाहिए इन सब चीजों के बारे में, इन वेसल्स के बारे में, सबमरीन्स वगैरह के बारे में, राइट। एंड गाइस बस आज के लिए इतने ही टॉपिक्स थे और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आपको अच्छे से क्लियर हो गए हैं तो लाइक का बटन हिट कीजिएगा, नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा एंड गाइस लेक्चर को शेयर जरूर कीजिएगा। एंड आज का जो आपका होमवर्क है वो है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। इस टॉपिक को 29 जुलाई को, 18 और 22 अगस्त को मैंने पढ़ाया हुआ है, तो आप इस कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या होता है इसको एक बार देखिएगा, राइट। और आपका जो आज का मेंस का क्वेश्चन है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इस मेंस के क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कीजिए और क्वेश्चन को लिखने के मतलब अटेम्प्ट करेंगे आप पेपर के ऊपर, पेपर पे जब आप क्वेश्चन लिख लेंगे इसका आंसर, तो इस पेपर की फोटो खींचिएगा और फोटो खींचने के बाद ये ग्रुप है टेलीग्राम का, इस ग्रुप पर आप शेयर कीजिएगा। ग्रुप का नाम चैट लाइक ब्यूरोक्रेट्स है, ये इसकी लिंक है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी आपको इसकी लिंक मिल जाएगी।
इस ग्रुप में काफी सारे civil services के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं। अगर आप अपने आंसर को पोस्ट करेंगे तो क्वाइट पॉसिबल कोई एस्पिरेंट आपके आंसर को रिव्यू कर दें, आप दूसरे एस्पिरेंट के आंसर को रिव्यू कीजिएगा, राइट। तो इस प्रकार से एक हेल्दी प्रैक्टिस यहाँ पर चलती है, यानी कि एक हेल्दी एनवायरनमेंट आपको यहाँ पर मिलता है और इस प्रकार से स्टूडेंट्स यहाँ पर प्रैक्टिस करते रहते हैं अपने आंसर राइटिंग की। और भी काफी सारे आपको अगर डाउट्स वगैरह कुछ आते हैं तो आप यहाँ पर शेयर कर सकते हैं, स्टूडेंट्स आपके डाउट्स वगैरह जो है वो क्लियर कर देंगे। तो इस प्रकार का एक हेल्दी ग्रुप एनवायरनमेंट जो है वो मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ, ग्रुप स्टडी का एनवायरनमेंट। तो यहाँ पर आप इसका लाभ ले सकते हैं, राइट। तो ये इसके बारे में आपको बताना था। और मंथली पेड पैकेज के बारे में आपको ऑलरेडी जानकारी इस लेक्चर के स्टार्टिंग में मैं प्रोवाइड करा ही चुका हूं, और अगर आपने नहीं देखा है तो लेक्चर के स्टार्टिंग में देख लीजिएगा कि मंथली पीडीएफ पैकेज का फायदा आपको कैसे मिल सकता है, तो वो पूरा इंट्रो में मैंने बताया हुआ है, राइट। और बाकी जनवरी से लेकर जुलाई 2020 की अगर आपको मैगजीन चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर उसकी एक लिंक है, तो उस लिंक को देखकर आप मैगजीन एक्सेस कर सकते हैं, यानी कि देख सकते हैं कि आपको कैसे मैगजीन मिलेगी, राइट। और नीचे डिस्क्रिप्शन पर पूरी डिटेल्स ऑलरेडी दी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन पर देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि पेड पैकेज को कैसे ज्वाइन करना है, राइट। तो चलिए अब अपन मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.